हेलो दोस्तों, आप सभी का अपने YouTube channel law with twins में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। और आज की इस वीडियो में हम jurisprudence का मीनिंग, डेफिनेशंस को अच्छे से जानेंगे, jurisprudence के बारे में अच्छे से पढ़ेंगे। मेरे दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आगे वीडियो देखें, उससे पहले सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम इस चैनल पे लॉ के रिगार्डिंग, चाहे आप जुडिशरी की तैयारी कर रहे हैं, क्लैट की तैयारी कर रहे हैं, किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम यूजीसी नेट की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी LLB ballb exam की तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए हमारी वीडियोस एक बहुत ही ब्रह्मास्त्र के रूप में साबित होने वाली हैं। और साथ में अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक जरूर करना, लाइक किए बिना मत जाना। तो आइए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले इंट्रोडक्शन के साथ टॉपिक को शुरू करूंगा। अगर मैं इस टॉपिक jurisprudence को इंट्रोड्यूस करने की बात करूं तो जो टर्म jurisprudence है यह लैटिन वर्ड, लैटिन लैंग्वेज के वर्ड जुरिस्प्रूडेंशिया से ली गई है, जुरिस्प्रूडेंशिया। और जो जुरिस्प्रूडेंशिया बच्चों टर्म, ये दो टर्म से मिलकर बनी है, एक जूरिस, एक जूरिस और एक प्रूडेंशिया। देखिए, जूरिस का मतलब होता है लॉ एंड प्रूडेंशिया का मतलब होता है स्किल। जूरिस का मतलब होता है बच्चों बेसिकली लॉ, कानून, और प्रूडेंशिया का मतलब होता है स्किल, या आप बोल सकते हो नॉलेज। तो क्या बोला मैंने आपको, the term jurisprudence, this term is derived from Latin term jurisprudentia, and Latin term jurisprudentia is made up of two words, juris and prudentia. Juris means law and prudentia means skill or knowledge. Therefore, if we combine both the terms, jurisprudentia or jurisprudence would mean knowledge of law, would mean knowledge of law, knowledge of law. तो बच्चों, अगर मैं लास्की की बात करूँ, प्रोफेसर लास्की की, उन्होंने एक स्टेटमेंट दी थी। क्या स्टेटमेंट दी थी कि jurisprudence is the eye of law, eye of law. जो का जो ये jurisprudence है, जो jurisprudence है, जो विधि शास्त्र है, ये कानून की आई है, ये आई ऑफ लॉ है। क्यों इसको आई ऑफ लॉ बोला गया था? क्योंकि jurisprudence एक ऐसा सब्जेक्ट है जो हर लॉ का जनरल इंफॉर्मेशन हमें देता है, यह हमें लॉ की बेसिक नॉलेज देता है, यह हमें लॉ के बेसिक प्रिंसिपल्स की नॉलेज हमें देता है।
स्टूडेंट्स, ये सारी बातें आप इंट्रोडक्शन में लिखोगे, आप आगे लिखोगे कि in the ancient time, ancient time जो jurisprudence था वो स्टडी करता था रिलीजन को, मोरालिटी को, ट्रेडिशंस को, कस्टम को। Jurisprudence यहाँ तक कि कंबाइन, कन्फाइन था कि jurisprudence का मतलब है रिलीजन की स्टडी करना, क्योंकि उस टाइम पर लोग they were regulated by the religion, by the custom. लोगों, लोगों के ऊपर कस्टम का कंट्रोल था, लोगों के ऊपर रिलीजन का कंट्रोल था, तो लोगों के ऊपर jurisprudence का सिंपल सा मतलब माना जाता था कि रिलीजन और कस्टम की स्टडी करना और अपने जो रूल्स, जो हमारी मोरालिटी है उसकी स्टडी करना। But with the passage of time jurisprudence की स्कोप बढ़ती गई। अब इस टाइम पर jurisprudence एक बहुत ही वाइडर सब्जेक्ट है और ये हमें हर लॉ के बेसिक नॉलेज, बेसिक प्रिंसिपल्स का नॉलेज देता है। अब बच्चों इसका मीनिंग देख लेते हैं। तो स्टूडेंट्स, अब अगर मैं मीनिंग की बात करूं, jurisprudence का मीनिंग क्या है, तो दो प्रकार का मीनिंग समझेंगे, एक आइटम, एटिमोलॉजिकल मीनिंग और एक जनरल मीनिंग। एटिमोलॉजिकल वर्ड में एटिमोलॉजी का मतलब होता है उस चीज़ की स्टडी करना कि वर्ड आया कहाँ से है, इसका ओरिजिन कहाँ से हुआ है। तो जब तक हमें ओरिजिनल मीनिंग का पता नहीं होगा हम जनरल मीनिंग तो कैसे समझ सकते हैं। तो ओरिजिनल मीनिंग मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बताया कि ये लैटिन वर्ड से आया हुआ वर्ड है, लैटिन वर्ड जुरिस और प्रूडेंशिया से। जुरिस का मतलब लॉ होता है और प्रूडेंशिया का मतलब नॉलेज होता है, या आप बोल सकते हो स्किल होता है, है ना, या आप बोल सकते हो स्किल होता है। तो दोनों कंबाइन कर दो तो jurisprudence का मतलब बनता है knowledge of law. Jurisprudence means knowledge of law. ये एटमोलॉजिकल मीनिंग है, ये ओरिजिनल मीनिंग है जहां से वर्ड आया हुआ है लैटिन वर्ड से, इसका मतलब है नॉलेज ऑफ लॉ। तो अब मैं अगर जनरल मीनिंग की बात करूं तो हम क्या बोल सकते हैं, therefore jurisprudence is a subject which gives us knowledge about the basic principles of law. आगे आप लिखोगे we know that law can be of different types. Law जो है वो डिफरेंट टाइप का हो सकता है, लॉ सिविल भी हो सकता है, लॉ क्रिमिनल भी हो सकता है। आप लिखोगे कि लॉ जो है वह प्रोसीजरल भी हो सकता है, लॉ जो है वो सब्सटेंटिव भी हो सकता है। लॉ किसी प्रकार का हो सकता है, हमें पता है। मैं एग्जांपल देता हूँ, सिविल लॉ का मतलब क्या होता है, एक ऐसा लॉ जो सिविल rights और duties की बात करता हो। क्रिमिनल लॉ जो क्रिमिनल rights और duties की बात करता हो, जैसे आईपीसी हमारे देश में, सीआरपीसी। प्रोसीजरल लॉ जो हमें प्रोसीजर बताता हो कि हमने कैसे अपने rights अचीव करने हैं। और सब्सटेंटिव लॉ जो हमें हमारे rights देता हो, duties देता हो, डेफिनेशंस देता हो हमारे डिफरेंट कंसेप्ट्स की। तो ये लॉ डिफरेंट टाइप्स, टाइप्स का हो सकता है। But the jurisprudence is the knowledge of each and every branch of law. ये हर लॉ का नॉलेज हमें देता है। कैसे? It gives the knowledge of the basic principle of law, basic principles of बच्चों समझने की कोशिश करना, what I am saying कि jurisprudence means knowledge of law. Now which type of law? Law can be of different types, but jurisprudence gives the knowledge of every law. कैसे एवरी लॉ की नॉलेज देता है? ये हर लॉ का बेसिक प्रिंसिपल हमें बताता है, हर लॉ का हमें ये बेसिक नॉलेज देता है, ये किसी एक प्रक-, एक लॉ के बारे में हमें नहीं बताता। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप आईपीसी की बात करो, Indian penal code law of crime 1 की बात करो, तो वो हमें बताता है कि पनिशमेंट्स क्या क्या होंगी बंदे को, अगर पनिशमेंट अगर वो क्राइम करेगा तो, है ना, क्राइम्स की डेफिनेशन वो हमें बताता है। कॉन्स्टिट्यूशन लॉ हमें हमारे rights बताता है, पूरे देश के स्ट्रक्चर के बारे में बताता है। हर लॉ का कोई स्पेसिफिक स्पेसिफिक नॉलेज हमें देता है हर लॉ। पर jurisprudence हमें किसी एक लॉ की स्पेसिफिक नॉलेज नहीं देता है, ये हर लॉ का बेसिक प्रिंसिपल्स बताता है, हर लॉ का बेसिक प्रिंसिपल बताता है। Now question is what is basic principle? Basic principle क्या है बच्चों, है ना, मैंने बता दिया कि लॉ के बेसिक प्रिंसिपल बताता है। बेसिक प्रिंसिपल्स हैं क्या, मैं एग्जाम्पल दूंगा आपको। फॉर एग्जाम्पल अगर आप सीपीसी सिविल प्रोसीजर कोड की बात करो तो सीपीसी हमें क्या बताता है, ये हमें ये बताता है कि अगर किसी ने आपकी प्रॉपर्टी पे कब्जा कर लिया तो आप उस बंदे से possession अपनी वापस कैसे लेंगे। आपकी प्रॉपर्टी थी, कब्जा मैंने कर लिया, सीपीसी हमें प्रोसीजर बताता है कि वो कब्जा वापस कैसे लेना है। मान लो आपने जो है वो किसी बंदे की प्रॉपर्टी, आपकी प्रॉपर्टी है और किसी बंदे ने वो एक तो कब्जा कर, मैं तो जो कब्जा कर लिया, ठीक है, मान लो कब्जा कर लिया, या आप मान लो किसी प्रॉपर्टी के ओनर हो, उस पर किसी का कब्जा ऑलरेडी है और ओनर आप हो, तो आपने कैसे अपनी ownership इस्टेब्लिश करनी है, आप कैसे ownership इस्टेब्लिश कर, करेंगे अपनी, वो सीपीसी बताता है, सीपीसी प्रोसीजर बताता है। वहीं पे अगर मैं इंडियन पिनल कोड की बात करूं आईपीसी की, तो आईपीसी क्या बताता है बच्चों, आईपीसी हमें बताता है कि अगर डिफरेंट जो क्राइम्स हैं उनकी डेफिनेशन क्या है, डिफरेंट क्राइम्स की डेफिनेशन क्या है, मतलब क्राइम की डेफिनेशन क्या है, मर्डर क्या है, कल्पेबल होमिसाइड क्या है, ये डिफरेंट क्राइम्स की हमें डेफिनेशन बताता है। ऊपर से ये बताता है कोई क्राइम करेगा उसको पनिशमेंट मिलेगी, है ना, ये भी हमारा इंडियन पिनल कोड बताता है। अगर मैं बात करूं आपकी लॉ ऑफ टोर्ट्स की, ये भी आपको सब्जेक्ट होगा टोर्ट्स। टोर्ट्स क्या बताता है हमें, टोर्ट्स हमें ये बताता है कि अगर आपका किसी ने राइट इन्फ्रिंज किया तो आप जाके कोर्ट में कंपनसेशन ले सकते हो, रेमेडी ले सकते हो। ये तो हमें हर लॉ स्पेसिफिक चीज़ें बताता है। अब jurisprudence क्या बताता है, वो हर लॉ के बेसिक प्रिंसिपल्स बताता है। जैसे सीपीसी में बेसिक प्रिंसिपल possession, ownership, ये हमें jurisprudence से पता चलता है। possession क्या है, इसके मीनिंग क्या है, इसकी डेफिनेशन क्या है, इसके काइंड्स क्या है, ownership क्या है, इसका मीनिंग क्या है, डेफिनेशन क्या है, काइंड क्या है। जैसे आईपीसी में क्राइम क्या है, लॉ कितने प्रकार का होता है, क्राइम कितने प्रकार का, क्राइम के क्या-क्या टाइप्स हो सकते हैं, क्राइम की पनिशमेंट जो है, पनिशमेंट का मतलब क्या है, मतलब Jurisprudence हमें हर लॉ के बेसिक नॉलेज दे रहा है, हर लॉ के जो बेसिक प्रिंसिपल्स हैं उसके बारे में हमें इन्फॉर्मेशन दे रहा है। बच्चों ये बात ध्यान से आप सुन ले। अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करें। इस लॉ के चैनल पे हम आपके लिए लेकर आते हैं डिफरेंट टाइप्स टाइप्स की फ्री वीडियोज़। और आल्सो मैं आपको बता दूँ कि हमारी बहुत सारी वीडियो जो पेड में अवेलेबल हैं। हमारी अपनी एप्लीकेशन है law with twins के नाम से, आपको लिंक सब डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो हमारी काफ़ी वीडियोस पेड भी हैं, हम हर वीडियो फ्री में नहीं देते। हमारे रेगुलर लेक्चर चलते हैं डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ के बच्चों के, LLB, ballb और बाकी भी हमारे एग्जाम्स के कॉम्पिटेटिव हमारे लेक्चर चलते रहते हैं। तो चलते हैं हमारे लेक्चर बच्चों। तो अगर आपको लेक्चर्स के लिए एनरोल करवाना है, कोई लेक्चर आपको लॉ में दिक्कत है किसी सब्जेक्ट में, वो लॉ आपको पढ़ना है, वो समझना है आपको, तो आप हमारे WhatsApp number nine eight one double six three four two seven six, nine eight one six four nine double two seven six, इन पे मैसेज करके आप हमें बोल सकते हैं कि आपको ये सब्जेक्ट, आपको प्रॉपर्टी लॉ चाहिए, आपको एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ चाहिए, मुस्लिम लॉ चाहिए, हिंदू लॉ चाहिए, या कोई भी लॉ के बारे में आपको अच्छे से जानना है तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं। अच्छी आपको इन्फॉर्मेशन यहाँ व्हाट्सएप पे मिल जाएगी। बच्चों हम सभी लेक्चर्स के पेड नोट्स भी देते हैं, हमारे लेक्चर भी पेड होते हैं, नोट्स भी पेड होते हैं। मैं पहले बताता हूँ, ये पेमेंट भी मिलेंगे आपको। पेमेंट बहुत नॉमिनल है, अफोर्डेबल है, हर इंसान उसको अफोर्ड कर सकता है, क्योंकि जितना हम ना एक बार होटल में बैठ के एक बार की पार्टी में ख़त्म कर देते हैं, उससे भी कम कॉस्ट आपको, उससे बहुत कम कॉस्ट आपको jurisprudence की पड़ेगी। और अगर आप, आपके पास पाँच सब्जेक्ट है एक सेमेस्टर में, सभी की कॉस्ट उससे भी तो भी उससे कम पड़ेगी बच्चों। तो आप इस बात का ध्यान रखें, आप हमें व्हाट्सएप में मैसेज कर सकते हैं किसके लिए, नोट्स के लिए भी, किसी भी सब्जेक्ट के नोट्स क्यों ना हो, किसी भी सब्जेक्ट के आप मैसेज कर सकते हैं। किसी भी सब्जेक्ट में हमारे, देखो बच्चे, हम बच्चों हमारे पास रेगुलर सेशन भी होते हैं और रिवीजन सेशन भी होते हैं पेड में। रेगुलर जो हम डेली लेते हैं, जो 20-22 घंटे का एक सब्जेक्ट खत्म करते हैं हम, तो वो रेगुलर भी आपको मिल जाएंगे। इसकी कॉस्ट थोड़ी सी ज़्यादा होती है। और रिवीजन जो पाँच या छः घंटे पूरा सेशन कंप्लीट होता है, इसकी कॉस्ट थोड़ी कम होती है। लेकिन जो रेगुलर सेशन हमसे लेता है उसको रिवीजन साथ में फ्री मिलते हैं, रिवीजन की उसको पे नहीं करना पड़ता, रेगुलर में रिवीजन फ्री मिलता है बच्चों। तो I hope आपको समझ आ रहा होगा। जैसे फॉर एग्जांपल रेगुलर की कॉस्ट हमारी मान लो पच्चीस सौ है किसी एक सब्जेक्ट की, तो बच्चा पच्चीस सौ पे करेगा, रेगुलर कॉस्ट, रेगुलर उसको लेक्चर मिल जाएगा, नोट्स मिल जाएंगे, रिवीजन लेक्चर भी फ्री में रेगुलर के साथ ही मिल जाएगा, और रिवीजन के नोट्स भी फ्री में रेगुलर के साथ ही मिल जाएंगे, पच्चीस सौ में सब कुछ। अगर अकेला रिवीजन लेता है तो इसकी कॉस्ट अबाउट ग्यारह सौ पड़ती है या एक हज़ार पड़ती है अबाउट। तो यहाँ पे पंद्रह सौ एक्स्ट्रा दे कितना कुछ मिल रहा है, या यहाँ पे थोड़े से पैसे एक्स्ट्रा दे कितना कुछ मिल रहा है बच्चों। तो ये थोड़ा सा मेरे बारे में एडवर्टीजमेंट थी हमारे लेक्चर्स के बारे में। अब हम देखेंगे Jurisprudence की डेफिनेशन जो बहुत महत्वपूर्ण है, पेपर क्वेश्चन में अक्सर आता है इसके रिगार्डिंग, क्वेश्चन पेपर में अक्सर आता है इसके रिगार्डिंग डेफिनेशंस को लेके। तो स्टूडेंट्स अब अगर मैं डेफिनेशंस की बात करूं तो jurisprudence को डिफरेंट स्कॉलर्स ने अपने अपने तरीके से डिफाइन करने की कोशिश करी है। सबसे पहले उल्पियन की बात की जाए तो उल्पियन क्या बोलते हैं, jurisprudence is the knowledge of things divine and human, the science of right and wrong. These two are very very relevant term, right and wrong. Jurisprudence क्या बताता है हमें, राइट क्या है, रॉन्ग क्या है। ये क्या बताता है हमें, जस्ट क्या है एंड अनजस्ट क्या है। कभी-कभी ऐसा लिखा था पेपर में, jurisprudence is the science of just and unjust discuss. तो आपको अच्छे से jurisprudence बताना है, पर उल्पेन का नाम आपने वहाँ मेंशन करना है कि उल्पेन ने बोला था कि jurisprudence सही क्या है गलत क्या है हमें यह बताता है। ऑब्वियस सी बात है, सही और गलत बताने वाला लॉ ही है, तो jurisprudence लॉ है, है ना, कानूनी तो बताते हैं सही क्या है गलत क्या है। कीटोन, कीटोन क्या बोलते हैं, jurisprudence is the study and systematic arrangement of general principles of law. This is very very important term. Jurisprudence क्या है, ये स्टडी है और सिस्टमेटिक अरेंजमेंट है। किसका systematic arrangement, general principles of law. Law के बहुत सारे प्रिंसिपल्स होते हैं, सिविल लॉ में possession है, रेमेडी है, ownership है, और भी बड़े प्रिंसिपल्स हैं। तो उन सभी लॉज के जनरल प्रिंसिपल्स के बारे में हमें कौन बताता है, jurisprudence बताता है according to Keaton. According to Austin, Austin क्या बोलते हैं, jurisprudence is the philosophy of positive law. It is a philosophy of positive law. Positive law is very very important term. क्या होता है पॉजिटिव लॉ बच्चों? बेसिकली पॉजिटिव लॉ का मतलब होता है law set by political superior, law set by political superior. ऐसा लॉ जो पॉलिटिकल सुपीरियर सेट करे उसे पॉजिटिव लॉ बोलते हैं। हम आगे आस्टिन की कमांड थ्योरी में डिस्कस करेंगे। फिलहाल आप समझ लीजिए आस्टिन ने बोला है कि jurisprudence फिलोसफी है पॉजिटिव लॉ की। अगर मैं सी के एलन की बात करूं, एलन क्या बोलते हैं, jurisprudence is the scientific synthesis of all essential principle of law. Synthesis का मतलब होता है जोड़ना, इकट्ठा करना। तो jurisprudence क्या है, सभी प्रिंसिपल्स जो इसेंशियल प्रिंसिपल्स हैं लॉ के, उसकी इकट्ठी स्टडी है। Jurisprudence essential principles of law को स्टडी करता है। इसके अलावा बच्चों अभी और डेफिनेशंस देखेंगे, अभी तक हमने आगे और देखना है। वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक अभी कर दें। तो स्टूडेंट्स अब हम कुछ और डेफिनेशंस को देख लेते हैं। अगर मैं ग्रे की बात करूं तो ग्रे जो है ये बेसिकली, अम, जो रियलिस्टिक स्कूल है उसके बड़े महत्वपूर्ण स्कॉलर हैं। ये क्या बोलते हैं, jurisprudence is the science of law, the statement and systematic arrangement, the rules followed by courts and principles involve in those rules. इन्होंने मेनली फोकस किया कोर्ट्स के ऊपर। इन्होंने बोला jurisprudence क्या है, वो साइंस ऑफ लॉ है, कानून की एक विज्ञान है। The statement and systematic arrangement of the rules followed by court. Jurisprudence क्या है, ये हमें रूल्स के बारे में बताता है। कौन से रूल्स, जो कोर्ट फॉलो करते हैं। ठीक है बच्चों, अगर बात की जाती है सालमंड की, इन्होंने क्या बोला, jurisprudence is the science of first principle of civil law.
इन्होंने jurisprudence को केवल सिविल लॉ के प्रिंसिपल के साथ डील किया। इन्होंने बोला jurisprudence सिविल लॉ के प्रिंसिपल बताता है, पर ऐसा नहीं है। इनकी डेफिनेशन क्रिटिसाइज करने योग्य है क्योंकि jurisprudence तो क्रिमिनल लॉ के प्रिंसिपल्स को भी बताता है। तो इन, इनकी डेफिनेशन काफ़ी नैरो है। इन्होंने बोला jurisprudence is the science of first principle of civil law. Holland क्या बोलते हैं, it is a formal science of positive law. इन्होंने पॉजिटिव लॉ बोला इसको और फॉर्मल साइंस साथ में वर्ड यूज़ किया। जूलियस स्टोन बोलते हैं jurisprudence is the lawyers extra version. अब लॉयर्स एक्स्ट्रा वर्जन का मतलब क्या है? इसका सिंपल सा मतलब ये है कि jurisprudence लॉयर्स एडवोकेट्स की हेल्प करता है प्रैक्टिकली उसको समझने के लिए, प्रैक्टिकली उसका यूज़ करने के लिए एडवोकेट्स की हेल्प करता है। तो बच्चों ये कुछ डेफिनेशंस I hope आपको समझ आ गई होंगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करके जाना, प्लीज़ प्लीज़ रुक जाइए, लाइक करके जाना, ऐसे मत जाना वीडियो को। हम्बल रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आपसे, बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। चैनल पे नहीं होंगे तो सब्सक्राइब करके जाना, बेल आइकन को भी दबा देना साथ में फर्दर नोटिफिकेशंस के लिए। नोट्स और लेक्चर्स जो पेड वाले हैं वो चाहिए तो आप हमें व्हाट्सएप नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं। फ्री लेक्चर्स आपको अगर अच्छे लगते हैं, आपकी हेल्प होती है तो आप कंट्रीब्यूट भी अपना कर सकते हैं हमें, आपका कंट्रीब्यूशन हमें हेल्प करेगा। आप अगर हज़ार बच्चा देखते हो, हमें एक स्मॉल अमाउंट भी कंट्रीब्यूट करता है तो हमें फाइनेंशियली सपोर्ट मिलती है। हर कोई कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूट जरूर करे अपने मन के अनुसार। Thank you so much, keep supporting us.